वाहिगुरुजी का खल्सा वाहिगुरुजी की फते इस वरे फरवरी दो हजार इकी देवेच ननकाना सहब दी महान पावन पवितर तर्ती देवते ननकाणा साहब दे शेहिदी साके दुरान महान शेहिदीयां प्रापत करनवाले जोदेयां सोर भीर सिंगांदा शेहिदी देहडा सौ साला शताब दी दी रूप दे विच मनाया जारे सिख अपनी जान दे नालों जादा अपने गुर्ता मानों गुरु करानों प्यार करदा है गुरु करानते जदो भी कुई आँ चाउंदी है सिख तड़ पुटदा है चाहे बड़े तो बड़ा सामराज भी सामने होवे सिख टकराउन तो गुरीजनी करदा ओस वकत जदो ये हावलनाक साका वाप्रिया सिख पंथ दे महान गुरुदवार्यां दा प्रबंध महंता कोल सी शुरु शुरु दे वेच महंत नेक आचरन वाले साउ पजन बंदगी सेवा सिमर्न वाले परचार परसार दे वेच रुची रखन वाले सन पर जदो खालसा राज स्थापत होन दे नाल सिख राजया ने अपना फर्ज समझ देया गुरु करांदे नाम जैदादा लवाईया गुरु करांदी आमदन बदी तो ओस वकत जड़े नेक साउ पजन बंदगी वाले महंतां दे जड़े वार्स सन महंत बने वो प्रिष्टो हो गए भैमान हो गए उननानू संगत दी मताजी ना रही संगत दा सतकार ना रहा वो गुरु करांदू अपनिया निजी द्यादादां समझ लाग पै सिख मर्यादा सिख प्रमप्रामादा का आण गुरु करांदे विची होन लगया अजेही स्थिती दे विच पंथ बहुत वड़ा तर पुठेया सिख मनानू बड़ी पारी ठेस जेडिया आई दिन गुरु करांदे विच वर्तदियां कटनामादे नाल पहुंच लाग पै जित्थे सिख पंथ ने इनना हिर्दिवेद कटनामानू सुनेया देखेया मान विचलत होया उत्थे सिख पंथ दे अंदर विचारां भी चलन लगीया कि जे इस वक्त सिखी दा चंडा बुलंद करना है क्योंकि सिंग सभा लहर्दा उठान हो चुक्या से सिखा अंदर جघरती जड़िए तरम प्रति, प्रमप्रती, मर्यादमा प्रती उन्षिरू हो चुक्य से ता सिख सुजवाना, विदवाना, वदियार्थियाने, साबका फोजियाने ते मैं हसूस कीता कि सिखी दा जे चंडा पर चंड रखने बुलंद रखने ता सब तो पहला साननों गुर्दवारियां दे अंदर मर्यादा जड़ी ये पंथक उब भाल करौनी पाएगी ते मर्यादा बहाल करौन दे लई परबंध जड़ा है उस चज़े हथां दे विच खाल सा पंथनों लेना पाएगा ते उस वक्त जड़े काबज महांत सान उनानों उस वक्त दी सरकार जड़ी सी अंग्रेज ज़न दी उदी पूरी शै सी इम्हांत बेबचारी वी सान नशेडी वी सान बैमान वी सान ते सरकार जड़ी शैवी सी तसिक पंथने 14 नवंबर 1902 स्रिया कालता का साहब जी दे सनमक अकठी हो के एक सर्भ संजी शिरोमनी गुर्द्वारा परबंद कमेटी दी स्थापना कीती और एहद लिया की गुरु करांदा परबंद शिरोमनी गुर्द्वारा परबंद कमेटी दे अधीन खालसा पंथ जड़ा है उँ आप करेगा इसे ही मकसद नो मक्राख दे यां गुरु करांदे परबंद जड़ी है उँ लेने पर रंब कर देते गए ननकाना साहिब अज भी ते ओस वकत भी विशपार दे सिखांदा महान दिल मन्या जांदा ननकाना साहिब सिरी गुरु नानिक पाथिशा जीदा ओ पावन अस्थान है जिते ता नुगुरु नानिक साहिब सचे पाथिशा ने परकाश लेया जिस नगरी दियां गलियां दे वेचे ता नुगरु नानिक साहिव से चे पाध्षा बिचरे अपने संगियां साथियां नो एक उवंकारदा उपदेश देता सिक पंथले नंकाना साहब दा महतव जड़ा है वो बहुत वड़ा है बिलकुल उसे तरह जिमें मुसल्माना ले मक्के दा महतव है हिसाईया ले यूरुशलम दा महतव है हिन्वा ले अपने जड़े वड़े ता अर्मक अस्थान है जिमें काशी है पुरी है इना दा महतव है अपने तामादा महातमें उसे तरहीं सिख पंथ देंदर गुरू करांदा बहुत बड़ा महातव है ते ननकाना साहिब दा महातव जड़ा है सिख पंथ देंदर ये भी बहुत ज़ादे है इते महांतसी नराइन दास जिन्नों नराइनू जड़ा है वो सिक पंथ केंदा है तरसकारी पावना दे अधीन क्योंकि उने कार जी अजेहे पैड़े ते अवैड़े कीते खालसा पंथ ने फैसला कीता के 5-6 मारच 1921 बड़ी अकतरता करके ननकाना साहब्दा परबंद लेन बारे वे 4 जड़ियां है वो कितियां जानते फिर उन न दे उते अमलदारी जड़ी है वो करनी जकीनी बणाई जावे निरेणू महंत तक कई सुने है पे जे निरेडू महंत जीसनू अंग्रेजां दी पूरी सपोर्ट सी उसने सुला सफाई दे वी जतन ड़ड़े सिखा नल करने पर रंप कर देते एक पासे सुला सफाई दे जतन करने पर अरंब कर देते ने रेणू महंत ने ते दूसरे पासे उसने टक्रादा रस्ता अपनाओन वास्ते जंगी तियारियां जड़ियां है वो अरंब कर देते या महंत दे नाल समझाओते दी गालबात भी जड़िया वो हुंदी रही बढ़ा बढ़ा गालबादे विचरोल से महंत जड़िया एक इंह गालबादे नाल नाल कि तक्राव करन लहीं बहुत दूवडब तयारियां जड़ियां है वो कर लगपिए को यह ईनने मता पास कर लिया मता पका लिया है जोी बाराँ पका व्हींतर मार्च नू जड़ा है उननकाना सहब बलावन दा फैसला कर लिया क्योंकि पांथ नी जड़ा है ओ पांच छे मार्च उनीसो इकी नू बड़ा अकाठ जड़ा है ओ सध्या सी जिस विचननकाना सहब दे प्रबंद लेन बाड़े विचारा होनिया सी पर एस गालदा पता नीसो इकी दे विच ननकाना सहब पांच छे हजार दा जथा जड़ा है ओ लेके जानदा फैसला कर लिया चूड काने दे स्थान दे उत्ते पंथ ने बड़ा अकठ की था जगा जगा सुने हे जड़े है ओ पांचने शुरू हो गए कोज सेंग दे दे आ है ओ पांचन दे व पेच बला रखे सान जदो ही सिंगा दा जथा गुर्द्वारा सिरी दरवार सहे नंकाना सहब दी पावंतर ती दे अंदर पुझे आ ते प्रबंद जड़ा सी इनन ने अपने हथा में चले आ ते ने रैनू महांत दे गुंडियाने बे दर्दी दे नाल बे रहमी दे नाल इनना सिंगा दे उते जोरदार जड़ा सी उहला बोल देता बड़ी कतलोगारत होई एस कतलोगारत दे विच सरदार लश्मन सिंग तारुवाल इननू मारिया गया जानदे नाल बन के अगला के शहीर कीता गया बड़ा बड़ा हॉलनाक साका जड़ा है इस अस्थान दे उत वर्तिया जिसने अगे चल के गुर्द्वरा सुधार लेर दी मजबूती ले बड़ा जड़ा है वो अधार काइम कीता हुआ एस साके दे नाल सिख पंथ दे अंदर पूरी तरह खलबली मच गई चोटे-चोटे बच्यानू में ना बक्षिया गया बज़र्गानू नौजवानानू जड़े ननकाना साथ सिरी दरबार साथ जिदा प्रबंद लेन वास्ते गये सन उननू बुरी तरह चबिया तलबारां गोलिया दे नाल शहीद कीता गया अज भी सिरी दरबार साहिब ननकाना साहिब दे अंदर उना गोलिया दे निशान जड़े है उदेखे जा सकते है परसिखा ने शान्ती दे नाल अपनिया महान शहादतां जड़ी है एस देन देती है जड़ों समचे खालसा पन्त नों पता लगया के ननकाना साहिब दी तरती दे उते वड़ा जड़ा हाउल नाक एक साका जड़ा है ओवर्त चुके है सिंग जड़े है उजाना गवा चुके ने ता अंग्रेज सरकार भी हरकत चाही उसने आखीर सिख पन्त ने रोदिया की चुक दिया सिरी ननकाना साहिब दा परबांद चाबियां खालसा पन्त ने हवाले कीतिया तई फर्वरी उनिस सु एकीनों सारे शहीद सिंगां दा ससकार करन्दी मिती जड़ी है ओव मुकरर कीति लखाईं लोगां दा अकट इस मौके जस दैन शहीद सिंगां दा ससकार कीता गया होया ते ए परन किता गया कि होन होर जड़ा है वो बरदास्त नहीं किता जाएगा हार कीमत दे उते जिनने वी साथे गुरु कारने उनना दा परबंद खाल्सा पंत अपने हथी लाएगा कोज विद्वान शहीद होनवाले सिंगा दी गिंती 86 दे करीब मन देने ननकाना साहब गुरुदरा कमिटी जो इतिहास चाप दी हो दे विच 86 लिखिया है पर कईया ने गिंती 150-200 तक भी जड़ा है उ लिखिया एस ननकाना साहब दे साके ने सिख पंथ दे अंदर जोश, उत्शा, हिमत ते अगाँ होर इना बैमान महानतां पजारियां दे खलाफ संगर्श लड़न दे लई जज़वा जड़ा ओ पैदा कीता आखर ओ देनाया जोदो कौम ने समच्चे गुरु करांदा प्रबंद जड़ा सी खास्ता औरते ननकाना साहब दा गुरु द्वारा पंज़ा साहब दा इस शरोमनी गुरु द्वारा परबंद कमिटे दी स्थाप्ती लई भी बहुत वड़ा अधार बनेया अच्छ ननकाना सहब दे साके दा साव साला शहीदी दिहाडा जड़ा है समुच्छा खालत सा पांथ शताबदी रूप दे वच मना रहे हैं सिक गुर्दवार्या नूं प्यार कर दाया क्योंकि गुर्दवारे जड़े ने उस सिखी पर चार परसार दे सोमे ने गुर्दवारे सिखी दे सिकूल ने पुझा स्थान नहीं है कि सिखावे पुझा करेते करनों वापस चला जाए ए इबादत सिखान भी ने पर अबादत सिखान दे नाल नाल इसाड इसिकूल ने इते सिखा के रह तुष सिखदै, संगत दे राहीं, परमेशवर दे नाल, सद्गुरु दे नाल साज के में पवनी ये इत परिका सिखदे सेवा के में करनी ये समच्ची मानमता दी संसार दी अंदर इसानू गुरु कार सखाऊँ देने जदो सिख खाके लंगर दे विच परशादे बनाऊंदाए दाले बनाऊंदाए बरताऊंदाए बरतन मांजदाए ते फिर इस सब्क मिलदाए कि इसे तरह समुची मानवता दे अंदर जिनने भी पुखे लोड़ वंद जा चिकने उनना अहार जड़ा है उशिक होनाए उनना दे बरतन तक जड़े आँ मांज़ने है शिख गुरु करा के चाड़ू मारदाए साफ सफाई करदाए सिख दाए सिख गुरु करदे विच्चों के एमें असी समाज दे विच भी सफाई रखनी है अपने करांच सफाई रखनी है अपने आले दवाले भी सफाई रखन इस सारा कोज सिख चेड़ा है जीवन जाच इक गुरु का रांदे विच्चो सिख सिख दा है तिस सखाऊना है सत्गुरु उतों दे सुचजे परचारक सहबान दे राहीं गरंथी सहबान दे राहीं इसलई गुरु का रदा प्रबांद चेड़ा है उस सुचजा पारदर्श इन आई होई संगत नू जिते प्रेम पाव देनाल अदब देनाल सत्कार देनाल बरताव करेवे उठे संगत नू गुर्मत दी सोची वी करवावे, गुर्मत वुजानों वी करवावे। इननकाना साहिब दे साके दा कारणी ये सी कि उत्थों दे जड़ा महांत सी उँ बहुत आयाश हो चुकिया सी जड़ी संगत आउंदी सी उनना दा तरसकार कारदा सी एथो तक कि एक लड़की दे नाल उत्थे जड़ा ततकालिन कारण बने सी उए होई बने ऐसी कि एक लड़की देनाल उते जबर जना जड़ा है उँ होई आसी जिसनों सुनके शर्दावान सिखान दे रौंगटे खड़े होई सी ते फैसला कीता सी कि एस नंकाना साहिब सिरी दरबार साहिब दा परबंद हर ही ले हर कीमत दे उते सिखने अपने हथान दे विच लेना है ते फिर सीस दे के जाना दे के सिरी नंकाना साहिब दा परबंद खाल सा पंथ ने अपने हथान दे विच लेया साव साल एकी फरबरी उन्निस सु एकीनों हो जाने ने एस साक्षिनों वरतिया अच जरूरत इस गल्दी है कि असी तानु गुरु गरंद साहिव सचे पाधशी दी बानी दी जड़ी फलस्फा है बानी दी जड़ी विचारता रहा है उसनो समझन दे जतन करी बानी नू सुन रहे हैं, सुनना चाहिद है बानी पढ़ रहे हैं, पढ़ी जा रहे हैं, पढ़नी चाहिद है पर बानी सुनन दे नाल, बानी पढ़न दे नाल बानी नू समझना ले पासे वी होना सी तुरिये कला बानी नू समझना ले पासे वी ना तुरिये बलके बाणी नो समझ के बाणी नो अपने जीवन दा हिस्सा बनाऊना ले पासे वे जड़ा है और असी चलन दे ले जतन करिये फिर ही साधे ए शहीदी साके मनाऊने जड़े ने उसार ठकने दुझी कल जड़े मैं कहने हैं एक सिख पांता हमेशा ही अपने शहीदाना सतकार कर दे शहीदानो याद रख दे और याद रख दा रहेगा गड़ियां कौमा अपने शहीदानो याद रख दी है उन्हा कौमा दे विच शहीदी जजबा रखना ले ना उजमान हमेशा पैदा हुन दे रेंदे ने और मैंनों खुशी है कि मेरी कौम सिरी ननकानस सहब दे साके दे विच्चे शहीद होनवाले महान जो दे आनू पाईसा पाई लश्मन सिंग जी तारूवल वर गे तारीवल वर गे महान सूर बीर जो दे जिनना जन्ड दे नल बन के साड़े आ गया उनने एस महान शहीदी साके नो गिड़ा है उजाद कर रही है